क्या एनल 6 मतलब गुदत द्वारा किया गया 6 और तुमको अच्छा लगता है क्या औरते वो पसंद करती है क्या वो करना चाहिए इसके बारे में मैं आज बात्तीत करने वाला हूं और अधिस homemच इखी होता है की घ्या से लेड्रीन होती है जोशेक्स किया जाता है उसमें से लीगोऊ इंसर्ट करके जो शेक्स किया जाता है उसको अनल से क्यों ईसए करना और वहां घर्षन करना और सिक्स करना इसको बलते है अनल सिक्स अभी अच्छा है क्या बुरा है क्या करना चाहिए नहीं करना चाहिए इसके बारे में काफी सारे सवान लोगों के आते रहते हैं एक तो क्या है कि यह बहुत न्यू है ऐसा लोगों को लगता है कुछ नया सुनना करके लोग करके रिखते हैं तो कुछ लोग बहुत ही क या अलकोहल के अंदर है नशा उसमें करते हैं या किसको अच्छा लगता करके करते हैं या पार्टनर को अच्छा लगता करते हैं तो इसमें से में छे रीजन एक स्टेडी की गई उसमें से उसमें करिब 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 काफी मतलब और तो उनको जो एनल सेक्स कर रही थी उनका इंटर्विव किया गया और इंटर्विव करने के पूछा गया चिक्ष क्यों करती है तो नंबर एक लोगों नहीं यह बोला कि वह इंफ्लेंस में थी दवाईयों के drugs के या alcohol की influence में ती ऐसा 62% नहीं कहाँ इसलिए उनने किया nr2 उनकी खुद की इच्छा थी जा ता उनको इसलिए खुद की इच्छा से नमबर 3 पाट्नर को खुशी देना है इसलिए किया पाट्नर को अच्छा लगता पाटनर ने जबर्दस्ती किया 53% वर्त ने जबर्दस्ती किया और यह करना पड़ा तो इसे अलगuciónज are और इसमें अउत और कर सकती है क्योंकि वह वंहाँ से!」 पहन के वह और तो अवरत औरस से और अनिले के द्वारा सेक्स करते हैं बह가지 हो गया हैनि अनिलिंग भी होता है एनिलिंग मतलब एनस को जिवा से तझंग से यहां मूद से चाटना किसिंग करना या पेगिंग होता है मतलब और तोने सेक्स प्राइज पहन के पुरुष के इसमें डालना वो भी होता है जैसे काफी सारे इसमें किया जाते और क्यों को अलग करना करते शैंगे और आपको बताने वाला हूं कि इसमें ऐता है यसमें पूर्प कॉरुष को क्लामेस मिलता है कि उसका प्रॉस्टेट जो है वो stimulate हो जाता है इसलिए उसको मिलता है और तोंको indirect stimulation of unilink clitoris यह वजाएनल stimulation करते हैं उस समय और इसलिए उनको मजा आता है तो उनको मतलब anal sex में anal part जो sensitive मजा आता है अच्छा लगता है उनको और वो करते रहते हैं तो और गयाजम मतलब जो बहुत कि उच्चतम अवस्ता है sex की बहुत आनन की अवस्ता जो है वो उनको मिलती है मजा आता है करके करते हैं मगर कुछ अवरतों को इसमें बहुती दर्द होता है क्योंकि वहां क्या होता है रेक्टम एनस महां कोई सिक्रेशन नहीं होता है गिलापन नहीं रहता है और जब गिलापन रहता है तो इसलिए लूब्रिकंट का वापर करना बहुत जरूरी अच्छी मातरा में और नंबर दो कुछ अवरतों को वह अपमान जनक लगता है हिमिलेटंग लगता है कि राफमान कर दिया कर दिया कीा एसा काईसा कर दिया यह अईसे में लोग ऑन लगता है कोई लोग डिक True में जातें इसमें सेख़ैली ट्रांसमिटेव इंफशनोने की चांसें बहुत जाला है क्योंकि धाक है के एंदार में मतलब its two-thats ंब्रदवार में आप सिक्स कर रहे तो वहां कोई in compound Ils स्टूल से वह बहूए अगया आ और वो समझो भजाना के तरफ चले गया तो वहां से infection वजाना में हो सकता है या एनल सेक्स करने के बाद में वजानल सेक्स किया तो infection हो सकता है या फिर रेक्टम में मतलब एनस में सिक्रेशन ने होता है गिलापन ने रहता है लुब्रीकन लगना जो नहीं कि और फॉर्सफुली अंदर डाल दिया तो वहां वह एनस फट सकता है जखम हो सकती है खुना सकता है तो वह एक problem होता है तो इसलिए lubricants का वापर करना बहुत जरूरी है तो यह basic मैंने आपको बताने वाला हूँ 40 ऐसे points कि जो आपने anal sex के बारे में ख्याल में रखना जी मैं ऐसे आपको 40 points बताने वाला हूँ कि जो anal sex के बारे में आपको काम में आएंगे नंबर एक anal sex करने के समय हिमोराइड मतलब blood vessel का महाँ clotting हो सकता है या खुना सकता है तो ऐसा कुछ होता है खुना गया तो टुरेंट डॉक्टर को बताने का है या वहाँ फट सकता है रेक्टम नंबर दो infection हो सकता है क्योंकि देखो stools बाहरा रहे मतलब गंदगी बाहरा सकती है वह वह जाने के तर से अवरत के गैसा सकता है और वह आपको गंदा लग सकता है या अच्छा ने लगेगा तो वह आपको मालू होना चाहिए नंबर चार करने के बाद में आपने बात्रूम जाने का है और साफसफ़ा ही करने की है क्योंकि थोड़ा सा स्टूल भाहरा सकता है या जो भी कुछ ह साफ सफ़े करना बहुत ही जरूरी है नंबर पांच आपको अरौस करने के लिए गर्मी आने के लिए यदि आप सेक्स ट्वाइज यूज़ करते हैं तो बहुत अच्छा है वो सेक्स करने के समय तो सेक्स ट्वाइज यूज़ करो खिलोने स्टिमूलेशन के और विए आप यूज़ करते हैं तो बहुत आपको अच्छा लगेगा नंबर छे और गर्भवती रहेंगी नहीं ऐसी कोई गैरेंटी नहीं है मतलब 99.99 परसेंट नहीं हो सकते कि 0.01 परसेंट गर्भवती हो सकते हैं क्यों क्योंकि समझो आपने बिना कंड लोगों को लगता है कि नहीं करना चाईय हो और गास या पसंद करते हैं करते हैं अव्रतordum क्याने मारे ने वालographic समय वह 4 अन्दर वह इन अंदर वह थाले जयाती हैं जानुर्फ या तो सापसफ़ए वह जाती हो अर फिर गैस या स्टूल्स बाहर आने के दूब आने के तो आपने पॉन जो है वोनी देखनाई जिए Beyond में क्या हुता है पॉन मेंनृ सेक्स्स बताते मगर पॉन में कुछ बहुत imaginary कुछ तभी होता है और फिर वो देखके अपने को लगता है कि बुरा है खराब है या अपने लिता कि वहीता होना चाई तो पॉन देखके मत नंबर बहुत उच्चतम अवस्ता सेक्स की और गयासम उसकी उपर फोकस मत की वह आना चीए नहीं कोई जरूए नहीं यह आएंगा तो आएंगा 11 एनल से सोने के बाद में विरेबात हो गया तो आप आफ्टर प्ले कर सकते हैं आफ्टर प्ले करो और उसमें अवरत को बहुत बुरा लगा है या नर्वस है या उसको अपरादीपन की भावनारी तो बात कर सकते हैं और कुछ नहीं लग रहा है अच्छा है कडल करो किस करो दोनों मिलके स्नैक्स वगरे लेलो हल्का-फुल्का कोल ड्रिंक लो कॉफी लो भी लिए करना करें वह कर सकते आफ्टर प्लेर नमबर 12 बारह मिलें ऊपताना चीह कैसा करना और पूरष मरणा चाहिए उसको कैसा होता है इसलिए आपको ये नौलिज नॉलिज होना बहुत ज़रूरी है नमबर 13 देख़ एनल सेक्स है अल्टिमेटली यह वह जानल सकती है तो इसमें गंदगी सकती है डाह सकता है फिर गैस निकल सकती है फिर बेड़ खराब हो सकता है और दिया अच्छा एक्सकार रोड भेयर वेकर कुछ तो वह हो सकता है और वह पैक्सप्ट करना चाहे है नुमबर चोड़ा रिलाक्स रहो पर लोट आप भी फिर रिलाक्स आप जितार रिलाक्स करें प्राइब उत्या ज्यादा एंजॉय कर सकेंगे। नमबर 15, उस समय गैस छोड़ना, सेक्स करने के समय यह बहुत ही नॉर्मल है, वाइल छोड़ना, गैस छोड़ना यह बहुत ही नॉर्मल है, दोनों भी और या आदमी दोनों भी गैस छोड़ सकते हैं, और कभी-कभी बहुत ही गंदा बास यह आता है गैस का तो आपको वाता इमेजिनेशन करो अच्छा सेख्स वाला रोमेंटिक स्टोरी पढ़ो अपने आपको त्यार कर सकते हैं फैंटासी वगरे ऐसा मतलब देखके फैंटासी कर सकते हैं या रोमेंटिक या ऐसा कुछ तो भी कर सकते हैं कि जिससे आपको excitement आ जाएंगे नमबर अठरा आउरतों को भी उसमें मज़ा आता है ऐसा ने कि आदमी को ही मज़ा आता है पुरुश को मज़ा आता है तो और ने भी enjoy करना चाहिए वो enjoy कर सकते हैं तो उसने भी कि अनल सेक्स कर रहे हैं तो उसके बाद में वजानल सेक्स तुरंट नहीं करना चाहिए क्योंकि वहां से इंफेक्शन जा सकता है उदर 21 कंडों लगाना मत भूलो कंडों लगाना बहुत ही जरूरी है क्योंकि पुरुष को कोई सेक्स्टा अंदर डालो या चोटी उंगली डालो या कुछ भी ऐसा मतलु उसको ट्रेनिंग देखे धिरे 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 उसमें अंदर डालेंगे तो बाद में फिर लिंगा तो तकलीब नहीं होंगी तेस स्पेस अच्छी तैयर करो मतलब आपके बेड़ शीट आपका बे बदिर हो जाता है भाग तो बदिर होने वाली क्रीम नहीं परना है नंबर 25 पहले आपने अक्यले ट्राय करना चीए चोटे-चोटे-चोटे कोई सेक्स टॉइज डालके या उंगली डालके या मतलब पहले खुद को ऐसा तयार करना चीए अक्यले में और बाद में फिर अक्यले पहले करके देखो 26 प्रेशर के अंदर मत करो प्रेशर है पुरुष का या पार्टनर का उसके अंदर कर रहे तो वह नहीं करना है नंबर 27 जिए आपको बुरा लग रहा है अच्छे नहीं लग रहा है तो फिर उसके बाद में तो फिर डॉक्टर को जरूर कॉंटक करो रहा हूं मुटेइट करो जरूरी है नमर 28 अनल पियोड्य चिपे पास्ति मुलेट करना 28 के ओपर स्टिमूलेट करना मन्मै गरम करना जूरी है फूर प्ले हिसा हो गया या कोई करणने से कुझ आ रहा है गुदर द्वार्सी तो तो रण डॉक्टर को संबर्द करो आपको अच्छा लगता है तो बोल से दर्द हैं तो बोलो दरद है जो भी आप बात करेंगे आप एंजोई बी अच्छा कर सकेंगे तुर नंबर 32 इसके साथ साथ ता जाएंगा उरत को नंबर 33 सेम कंडूम मत वापरो यदि आपको भजाएनल इंट्रो को उसके बाद में करना है तो क्योंकि यहां का इंफेक्शन है यहां शौच है और वो कंडूम को लग सकता है वहां की गंदे की लग सकते हैं वही कंडूम से आप यदि भजाएनल कर रहे है तो वहां का इंफेक्शन उदर जाएंगा इसलिए सेम कंडूम नहीं वापरना है और कंडूम बदल के भजाएनल करने का है नंबर 34 लूप्स बहुत ज्यादा वापरो ज्यादा मात्रा में वापरो लूप्स क्योंकि वहां सीक्रेशन होता ही नहीं है वहां गिलना पून हो है तो बहुत अधिक मात्रा में लूप्स वापरना बहुत ही जरूरी है नंबर 35 बहुत ज्यादा समय तक चलना है तो सिलिकॉन लूप्ट या वह जली है तो इसलिए सिलिकॉन-बेस लूप्स बपरना हो जरूरी है नंबर 36 पेनिस का जो सामने वाला पोर्शन रहता है दिरे दिरे उसको अंदर डालना शुरू में क्योंकि पीछे वाला पॉसिशन चोड़ा रहता है तो फिर इसलिए आराम से करना होगा नमबर सही तीस पोजीशन साब बदल सकते हैं फिमेल लॉन टॉप भी आ सकते हैं फिमेल लॉन टॉप और ऊपर से आदमी नीचे से ऐसी ब रिलाक्स है ताकि आप ऐसा कंट्रेक्शन में लाएंगे न तो कर देंगे पूरा नीचे वाला पूर्शन तो अंदर जाने के लिए तकलिफ हो जाएंगे, रिलाक्स करना है तो रिलाक्स करो, फिबोक ऑक्सिजन मसल्स रिलाक्स करना वह तही जरूरी है नमबर 49, उसमें श आप हो गया कुछ थिवे ऐसा कुछ नहीं है और आखरी का नॉम्बर चालीज यदि आपको वह अच्छा नहीं लगता है हेट करते है पुरा लगता है तो बिल्कुल वह करना नहीं है मैं कोई annual intercourse recommend नहीं कर रहा हूं जो annual intercourse कर रहे हैं उनके लिए मैंने कुछ सावधानी क्या वरत मा है वो बताई और उसके बारे में scientific knowledge आपको दिया क्यों आपको अच्छा लगा तो जुरूर लोगों को share करो thank you very much हमारी चैनल को like करो subscribe करो thank you सेख समस्याओं के बारे में मेरे काफी सारे वीडियोज है उसका आमने एक online video recording करके workshop एक course बना हुआ है वो course जो है online course उसमें करीकरी 60 वीडियोज है और उसमें hypnotism की भी है कि hypnotism के माध्यम से नपुन सकत्व शिगरपतन ये कैसे ठीक करना और काफी सारी सेख समस्याओं के बारे से आपकी सभी सेख समस्याओं का समाधान हो सकता है तो ये आप online recording course जो है तो ये online recorded course आप हमारे एप से ले सकते हैं उसका description निकिचे दिया ओए link दिवी एप की और वैसे ही आप telegram गुरुप से आप जुड़ जाते हैं हमारे WhatsApp गुरुप से जुड़ जाते हैं या website से तो आ online course के बारे में जानकारी हो जाएगी ये online course करके आपके सभी समस्याओं का समाधन हो जाएगा आप निचे दिए नंबर दिए उसके ओपर भी call करके वह online course खरीच सकते हैं इंस्टा मुझा की भी link दी हुए है उसमें आप direct payment कर सकते हैं thank you very much झालका मुझा की बारे में जाएगी ये ।सकी दिए नंबर दिए हैं